Latest technology updates Hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें Techy Dost को। दोस्तों आज का हमारा वीडियो है Qualcomm के नए processor six thirty six को लेकर। आज हम यहाँ पर देखेंगे कि सिक्स थर्टी में क्या इंप्रूवमेंट्स वगैरह किए गए हैं और साथ ही यहाँ पर इंक्लूड करेंगे सिक्स सिक्सटी को भी और देखेंगे यहाँ पर तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलरिटीज़ हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप आगे देखते रहिए। आप देख रहे हैं Techy Dost, let's begin. तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं सिक्स थर्टी सिक्स की। दोस्तों इस processor की जो मेन खास बात है वो ये है कि यहाँ पर आपको क्रायो कोर्स देखने को मिल जाते हैं, Kryo two sixty, जो कि यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन के सिक्स सिक्सटी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। मतलब काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। Qualcomm का कहना है कि यहाँ पर आपको फोर्टी परसेंट एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है सिक्स थर्टी की तुलना में। और यहाँ पर अगर इमेज प्रोसेसिंग और गेमिंग परफॉर्मेंस की भी बात करें तो यहाँ पर आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है सिक्स थर्टी की तुलना में। तो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि तीनों प्रोसेसर्स में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलरिटीज़ हैं। इस चीज़ को समझने के लिए मैंने यहाँ पर एक चार्ट भी प्रिपेयर कर दिया सो that आप इसको यहाँ पर सिंपली समझ पाएंगे कि यहाँ पर क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलरिटीज़ हैं। दोस्तों अगर सिक्स थर्टी की बात करें तो यहाँ पर आपको कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री के आठ कोर देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आपको टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है। सिक्स थर्टी सिक्स और सिक्स सिक्सटी की बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों में आपको Kryo two sixty के आठ कोर्स देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर एक फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस देखने को मिल जाता है। सिक्स थर्टी सिक्स में आपको वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ के कोर्स देखने को मिलते हैं, जबकि सिक्स सिक्सटी के अंदर टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ के चार कोर देखने को मिल जाते हैं परफॉर्मेंस वाले, और जो दूसरे चार कोर हैं एफिशिएंसी वाले वो आपको मिल जाते हैं one point eight four gigahertz के। दोस्तों यहाँ पर तीनों जो processor है वो बने हुए फोर्टीन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी में, तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको एफिशिएंसी वगैरह देखने को मिल जाएगी इन तीनों प्रोसेसर्स के अंदर। दोस्तों जीपीयू की बात करें तो यहाँ पर तीनों में आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है। सिक्स थर्टी के अंदर आपको एड्रीनो का फाइव जीरो एट देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको Q X G A full H D का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जबकि सिक्स थर्टी सिक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एड्रीनो को फाइव जीरो नाइन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको एफ एच डी प्लस और एटी नाइन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्स सिक्सटी की बात करें तो यहाँ पर आपको और एडवांस जीपीयू देखने को मिल जाता है एड्रीनो फाइव ट्वेल्व, जहाँ पर आपको डब्ल्यू क्यू एक्स जी ए और क्वाड एच डी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। डी एस पी की बात करें तो सिक्स थर्टी में आपको सिक्स फोर्टी टू देखने को मिलता है, जबकि सिक्स थर्टी सिक्स और सिक्स सिक्सटी में आपको सिक्स एटी देखने को मिल जाता है। तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर यह भी देखने को मिल जाती है कि सिक्स थर्टी सिक्स के अंदर वही डी एस पी लगा है जो आपको Qualcomm के सिक्स सिक्सटी के अंदर देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी डी एस पी के ऊपर भी। रैम की बात करें तो यहाँ पर सिक्स थर्टी और सिक्स थर्टी सिक्स में कोई डिफरेंस नहीं है, जबकि सिक्स सिक्सटी में आपको थोड़ा सा एक डिफरेंस देखने को मिल जाता है। मॉडम की बात करें तो आपको तीनों में सेम देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको डाउनलोड स्पीड देखने को मिल जाती है up to six hundred mega bits की। यहाँ पर आपको अपलोड की भी स्पीड देखने को मिल जाती है up to one fifty mega bits की। ब्लूटूथ की बात करें तो यहाँ पर तीनों में सेम है, यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है वाईफाई की स्पीड में।
तो दोस्तों ये थे यहाँ पर तीनों processor six thirty, six thirty six और सिक्स सिक्सटी। यहाँ पर आप देखने को पाए होंगे कि तीनों में बहुत ज़्यादा यहाँ पर सिमिलरिटीज़ भी हैं, कुछ डिफरेंसेस भी हैं। सबसे अच्छी बात जो यहाँ पर देखने को मिलती है सिक्स थर्टी सिक्स के अंदर कि यहाँ पर आपको क्रायो कोर्स देखने को मिल जाते हैं। ये वही क्रायो कोर्स हैं जो आपको देखने को मिलते हैं सिक्स सिक्सटी के अंदर। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। Qualcomm का ये कहना भी है कि यहाँ पर आपको चालीस परसेंट एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी सिक्स थर्टी की तुलना में। जी पी यू भी यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिल जाता है सिक्स थर्टी की तुलना में। तो दोस्तों अभी भी कुछ भी इश्यूज होते हैं इन तीनों प्रोसेसर्स के बारे में उसको नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो उसको लाइक करें, साथ ही इसको शेयर भी कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस तरह के जो अपडेट्स हैं वो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों फिर मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ।